हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Arjun. इस वीडियो में हम बात करेंगे स्केचिंग के बारे में। मैं आपको पोर्ट्रेट में हल्की सी शेड करना बताऊंगा। तो जैसे हम किसी भी पोर्ट्रेट की पहले Drawing करते हैं, ड्राइंग्स की काफ़ी सारी वीडियोस मैंने अपलोड की है चैनल पे, आप देख सकते हैं। इनका बेसिक्स मैंने बहुत बताया है आपको, उससे काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। जब आपको वो लेवल आपका क्रॉस हो जाता है तब हम यहाँ पे पहुँचते हैं जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तो पहले Drawing सीखनी है आपको कि किस तरीके से हम आराम से Drawing कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री हैंड Drawing है, मैं कुछ भी करैक्टर्स नहीं ले रहा हूँ, कुछ भी चीज़ को मेन नहीं बता रहा हूँ। यहाँ पे हम एक प्रॉपर स्केच बना रहे हैं, एक टेक्निक समझ रहे हैं स्केच की। अब जैसे फ्री हैंड मैंने एंगल्स वगैरह कुछ नहीं लिया है, सिंपल हम उसको स्केच कर रहे हैं। तो ये एक फ्री स्टाइल कह लो या फिर स्टडी कह लो, कुछ भी इसको हम मान लेते हैं कि हम स्केच कर रहे हैं। इसके ऊपर जो मैं टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ हैचिंग की, जो कि hatching and cross hatching, stippling, doodling, इसके बारे में मैंने आपको बताया। और ये टेक्निक जो शेड करने की है बहुत ही क्विक रहती है। जब भी आप स्केच करते हैं तो ये वाली शेडिंग हम यूज़ करते हैं, खासकर मैं ये यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसके बारे में आपको बता रहा हूँ। जैसे पहले हमें वैल्यूज़ लेनी है इनकी, जैसे स्केच मुझे जहाँ पे ज़्यादा डार्क लग रहा है तो वहाँ पे मैं एक्स्ट्रा डार्क कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, हल्की सी वैल्यू ले रहा हूँ कि वहाँ वहाँ पे शेड आएगी। तो उसके बाद मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ कि जो हैचिंग का स्टाइल रहता है वो आपके स्ट्रोक्स एक साइड रहते हैं, यानी कि जो भी आपने डायरेक्शन एक बार चूज़ की है, जैसे ये मैंने एक साइड डायरेक्शन चेंज की है तो ये ही डायरेक्शन स्टार्टिंग से लेके एंड तक चलती है, लेकिन लाइट टू डार्क जो वैल्यू रहती है कलर्स की उसके अकॉर्डिंग हम काम करते हैं। तो ये स्टेप बाय स्टेप होता है। जैसे मैंने फर्स्ट टोन दी है तो बिल्कुल लाइट पेंसिल चलाई है, और सेकंड टोन इसके ऊपर फिर से लेयर लगेगी, थोड़ा सा डार्क चलाऊंगा, फिर उसके बाद dark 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 extra dark, right. तो ये चीज़ें जो चलती हैं स्टेप बाय स्टेप चलती हैं, लेकिन मेन चीज़ ये है कि क्रॉस हैचिंग में हमें डायरेक्शन चेंज होती है पेंसिल चलाने की और प्रेशर रहता है। इसमें सिर्फ प्रेशर के ऊपर काम कर रहे हैं, लाइट चलेगी पेंसिल तो स्ट्रोक वैसे ही रहेंगे, सिर्फ हमने प्रेशर देना होता है। जैसे नेक्स्ट स्टेप आ गया तो प्रेशर चेंज कर दिया, ठीक है। अगला नेक्स्ट स्टेप और डार्क करना है तो पेंसिल को और दबा के चलाना है। जैसे आप टू बी सिक्स बी लेते हैं तो चेंज नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि टेक्निक तब समझ में आती है ये जब आप एक ही पेंसिल से काम कर रहे हैं। कोशिश ये रखो कि अगर आपके पास सॉफ्ट पेंसिल है या एट बी है या सिक्स बी है या टेन बी है तो उसको यूज़ करके देखिएगा। आप एक ही पेंसिल को लाइट चलाना है, मिडल चलाना है और डार्क चलाना है, तब आपकी स्केचिंग में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आती है। आपको बार बार पेंसिल चेंज करना, आपका माइंड सेटअप चेंज हो जाता है, आपका मूड चेंज हो जाता है, आप बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। लेकिन जब पेंसिल चल रही होती है आपका जो फोकस है वो बना रहता है कि हम क्या कर रहे हैं, कहाँ पे क्या चीज़ होने वाली है। तो ये चीज़ ज़रूरी है। अभी एक चीज़ और मैं आपको समझाना चाहता हूँ, जैसे मैं एक बार में भी ये चीज़ ख़त्म कर सकता हूँ, क्योंकि जहाँ पे मुझे डार्क चाहिए वहाँ पे डार्क, एक्स्ट्रा डार्क, ये सारी चीज़ें एक बार में भी हो सकती हैं। लेकिन जब हम स्टडी कर रहे हैं तब हमें इनके स्टेप्स रेडी कर लेने हैं, यानी कि जो पेंसिल आपके पास है उसको अलग-अलग प्रेशर से आपने चला के देखना है कि कौन सी पेंसिल कितनी डार्क चलाने के लिए कितना प्रेशर देना होता है। तो जैसे पहले मैंने फर्स्ट लेयर लगाई थी, वहाँ पे बहुत लाइट था। नेक्स्ट जो लेयर लगाई है वहाँ पे और डार्क हो गया। अभी मैं और डार्क करने के लिए फिर से उसके ऊपर लेयर लगा रहा हूँ और उसी डायरेक्शन के साथ लगा रहा हूँ, यानी कि मेरी पेंसिल चलाने का तरीका चेंज नहीं हुआ, सिर्फ एक प्रेशर मैं उसके ऊपर ज़्यादा दे रहा हूँ। तो आपको ये शेड्स जो है डार्क लग रही होंगी अभी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने स्टेप बाय स्टेप करनी होती है। ये स्केच के ऊपर हमने कुछ भी फोकस नहीं किया, कोई करेक्टर के बारे में नहीं जाना या फिर कोई Drawing के ऊपर फोकस नहीं किया। हमने एक क्विक तरीके से उसको बनाना सीखा है कि किस तरीके से हम उसको फिनिश कर सकते हैं। एक सिंपल आइडिया लेके सिंपल हैचिंग या क्रॉस हैचिंग किस तरीके से हम कर सकते हैं। ये ब्लेंडिंग टूल्स जो आपके पास रहते हैं मिक्स करने के लिए, ज़रूरी नहीं है कि हम उसको यूज़ करें, उसको बार-बार यूज़ करें अपनी स्केचिंग में। लेकिन आप अगर अच्छे से कुछ स्केच बना रहे हैं, अगर आपका अच्छा मूड है काम करने का, तो जहाँ पे डार्क है, जहाँ पे ज़रूरत है आपको, वहाँ वहाँ पे ये चीज़ आप यूज़ करके देखिए, क्योंकि जो भी टूल्स है आपको यूज़ करने के लिए ही बने हैं। अब कोशिश करो कि किस तरीके से उसको हैंडल कर सकते हैं। पूरे स्केच में इसको मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, स्ट्रोक्स भी मेरे लगते हैं, आपको दिख रहे होंगे स्केचिंग के जो लाइन स्ट्रोक हैं वो भी आपको दिख रहे हैं, लेकिन इसका यूज़ वहीं पे कर रहे हैं जहाँ पे हमें ज़रूरत है। तो ये ज़रूर कोशिश करनी है आपने कि आपके पास जो भी पेंसिल अवेलेबल है उसी से काम करके देखें। और मेरा जो मेन फोकस रहता है वो ये रहता है कि आप डार्क पेंसिल चलाएं, सॉफ्ट पेंसिल चलाएं, जिससे आप एक ही पेंसिल से स्केच कंप्लीट कर ले सकते हैं। तो अभी देखो आप स्केच में कुछ भी ज़्यादा ख़ास नहीं है, लेकिन हमने उसके शेड्स थोड़े से इसमें क्विक तरीके से फिल किए हैं और एक स्केच रेडी हो गया। तो ये टेक्निक्स हैं कुछ, मैं आपको एक और डेमो दे के दिखाता हूँ, कुछ अलग से करके दिखाते हैं। इसी तरीके से आपने काम करना है, जो कि स्ट्रोक्स दिखे हैं आपके और कोई हैचिंग या क्रॉस हैचिंग कुछ भी आप स्टाइल सीख रहे हैं तो इस तरीके से पहले काम करना है, फिर आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी। और यहाँ पे फाइनल टच की बात है तो फाइनल में आपको एक्स्ट्रा डार्क कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी नहीं है।
ऐसे स्केच कर सकते हैं। और कोई और देखते हैं, ये वाला इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे, ये वाला बनाते हैं। अभी देखो एक सिंपल तरीका मैं ये क्यों चूज़ किया है, क्योंकि एक तो फेस का प्रॉपर एंगल दिख रहा है हमें कि साइड फेस है, राइट। एक एंगल चेंज हो गया, थोड़ा सा डिफरेंट भी हो गया उससे। तो हेयर्स पे उस पर कैप थी या कुछ और था, तो इस पर कुछ नहीं है। सिंपल तरीके से आपने Drawing लेनी है, जैसे आउटलाइन है तो अभी यहाँ पे आईज, अभी साथ ही साथ हम शेड कर सकते हैं। आपके जितने भी स्टाइल रहेंगे बिल्कुल फ्री रहेंगे, आपको ज़्यादा नहीं सोचना, सिर्फ आपको समझ होनी चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, हमें स्केचिंग क्यों ज़रूरी है, या फिर हम किस एंगल पे किस स्टडी को फोकस कर रहे हैं। अभी यहाँ पे थोड़ा सा हैचिंग या क्रॉस हैचिंग पे हम थोड़ा सा ध्यान दे रहे हैं, जैसे मैं आपको क्विक स्केच करना बता रहा हूँ, तो फोकस वही है कि हमारा जो स्केच हम क्विक में कर रहे हैं, कम टाइम में कर रहे हैं, मतलब तो कम टाइम ही लगना चाहिए और स्केच भी अच्छा बनना चाहिए। ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, तो फोकस होना चाहिए वहाँ पे। क्रॉस हैचिंग में आपकी चीज़ें रुक जाती हैं एक बार में, क्योंकि आपको पेंसिल स्ट्रोक्स चेंज करने पड़ते हैं और देखना पड़ता है कि कहाँ पे शेड चेंज हो गई और वहीं पे ही डायरेक्शन चेंज रहती है। यहाँ पे आपको सिर्फ प्रेशर देना होता है, मैंने आपको पहले भी बताया, तो वही चीज़ें हम कर रहे हैं। वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉपर पूरा Drawing लिया था, धीरे धीरे हमने उसमें शेडिंग ऐड की थी। यहाँ पे साथ ही साथ हम शेड भी कर रहे हैं, Drawing भी कंप्लीट कर रहे हैं। तो बहुत ही सिंपल है तरीका काम करने के लिए। ये ज़रूरी है कि आप जितना कम समय में काम करेंगे तो क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ेगी। स्टार्टिंग में हमें क्वालिटी के ऊपर ध्यान नहीं देना है। अगर आपसे कोई चीज़ नहीं बन रही है, ड्रॉ नहीं हो रहा है, तो कोई बात नहीं, जैसा होता है होने दो, उसी चीज़ को दोबारा से फिर से बनाइए, तीसरी बार बनाइए, दस बार बनाइए, बीस बार बनाइए। लेकिन जब भी आपको लगे कि अभी ये लेवल थोड़ा सा हाई होने लगा है, तब चीज़ें स्पीड पकड़ लेती हैं। जो आपकी समझ आए फिर धीरे धीरे उस चीज़ से जुड़ जाती है, फिर आप अच्छे से काम करने लगते हैं। यानी कि ये फर्स्ट टाइम मुझसे भी नहीं बनेगा, किसी से भी नहीं बनेगा, आपको धीरे धीरे इसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा, थोड़ी स्टडी करनी पड़ेगी, फिर आ जाता है, मतलब अपने आप ये चीज़ें फिर हैंडल होने लग जाती हैं। तो ज़रूरी है कि आपको किसी भी चीज़ को सीखने के लिए बार-बार करना बहुत ज़रूरी है। और आपने कभी भी इसमें टाइम अकॉर्डिंग नहीं देखा होगा कि कितने टाइम में हम ये चीज़ें कर सकते हैं, कितने टाइम में हम सीख सकते हैं। ये आपके ऊपर रहता है कि आप कितना टाइम दे पाते हैं, चीज़ को कितनी अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो ये देखो, मुझे करैक्टर्स अच्छा नहीं लग रहा था, वो बिल्कुल प्लेन, अभी हमने थोड़े से सींग लगा दिए वहाँ पे इमेजिनरी, तो ये अभी और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगने लगा।
तो चीज़ें हो सकती हैं, इमेजिनरी हो सकती हैं, आपकी थॉट्स क्या हैं वो वहाँ पे अप्लाई हो सकते हैं। जब आपकी स्किल अच्छी है, आपको चीज़ों की समझ आ जाती है, तब आप उस पर और काम कर सकते हैं और चीज़ें ऐड कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप कोई भी करैक्टर्स बना सकते हैं, राइट। तो अभी का फोकस ये था मेरा कि आपको जब भी आप पोर्ट्रेट स्केच करते हैं तो उसमें थोड़ी सी शेडिंग हम कैसे ऐड कर सकते हैं अपनी स्केचिंग में, तो ये हमारा मेन पॉइंट था। अभी आपको लग रहा होगा कि हमने प्लेन पोर्ट्रेट नहीं किया है, स्केचिंग में थोड़ी सी शेड ऐड किया है, राइट। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस चीज़ों से थोड़ी सी हेल्प मिली होगी स्केचिंग के बारे में। नेक्स्ट टाइम हम किसी और टॉपिक पे बात करेंगे। Thank you so much for watching this video.